नमस्ते मैं गुर्दीब को और आप सब का स्वागत करती हूं गुर्दीब तड़का पर दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज सब्सक्राइब कर दें बाकि आज मैं नारियल के लटू बनाने जा रही हूं जिसके लिए मैंन दो नारियल लिए थे तर कि कि अ मैंने चीनने लिल एक टोरी है असे को नारियल को तोड़कर नारियल को दोड़ कर मैंने इसको ऐसला हिस्सा इसका चतकू से निकाल दिया है ऐसी ऐसे इसको शील के सारा निकाल देना है थोड़ा टाइम लगता है इसको शीलने में लेकिन एक खाने में अच्छा नहीं लगेगा नारियल के लड्डू में इसलिए निकालने देते हैं काले वले हिस्से को निकाल कर मैंने इसको कद्दुतस कर लिया है अब हम इसे मिक्सी में प्रीक पीस लेंगे कद्दुकस करने से भी यह मोटा ही है देखिए मैंने नारियल को मिक्सी में पीस लिया है ब्रीक हो चुका है अब इसको एक कडाई में डाल लेते है बिना गैस में चड़ाए इसमें चीनी भी डाल देते है चीनी आप ऐसे डाल लेने तो पीस भी सकते है मैंने ऐसे भी डाली है इसको हाथ से हम लोग ने अच्छा से मिक्स कर लेना है जब तक चीनी भूलना जाए तब तक हाथ से मिक्स करना है अगर इस नारियल और चीनी को हाथ से नहीं मिक्स करना है मलेंगे ऐसे ही गैस में रख देंगे चीनी जल जाएगी तो नारियल के लड़ू में चीनी नहीं रचेगी देखिए नारियल और चीनी दोनों मिल चुके हैं अब मैं इसको गैस में रखते हूं चीनी ने पूरा पानी छोड़ दिया है आण जाएट से पाएट अंड़ देखिए पाएट आण के अब देखिए देखिए अब देखिए पाएट कर देंगे थोड़ी देर श्केर गैस भीमी आज कर देंगे नारियल की स्मेल बहुत अच्छी आ रही है अच्छी आज भीमी आज है क्या रखगा है मैं जूपट अच्छी आज कर दो एड़ा 5 जूपट तक मैंने इस तीज आज में पकाए है और मैं इसकी आँच दीमी कर रही हूँ, दीमी आँच में इतको बड़ी बेर पताऊंगी, देखिए, यह हमारी कडाही बिल्कुल सफा हो रही है, इससे हमें पता जल जाएगा कि हमारा नार्यल हो चुका है, लड़ू बनाने के लाइक है, यह दिखिए, अब मैं गैस बन कर हो ठंडा होने से इसकी लड़ू बना लेंगे, ऐसे हम इसके छोटे-छोटे लड़ू बना लेंगे, ऐसे गोल-गोल, मैं आपको एक टिप्स भी दे रही हूँ, अगर आपकी बाई चांस कभी चाशनी जैदा हो जाए, तो आप उसमें दो जम्मच पानी का छिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् लगा लें, फिर ठीक हो जाएंगे फिर लड़ू बन जाएंगे, दोस्तों हमारे नारियल के लड़ू बन कर तियार हैं, मैंने इनके उपर में कुछ नहीं लगाया, खाली नारियल के लड़ू भी बनाए है, इनकी अपना ही टेस्ट है, इसमें कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे, तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके भी बताएं कि हमारे लड़ू कैसे बने है, फैंक यू,